जी यहां दोस्तों बात करेंगे income tax officer की जो vacancy है उसके बारे में income tax में junior और senior दोनों तरह की post है वहीं D group वाली post भी इसमें शामिल के विए income tax department recruitment 2023 के में बात कर रहा हूँ यह जो vacancy है यह all over India महिला और पुरुष दोनों भ्यारती के लिए है 1766 vacancies का official link activate हो चुका आप apply कर सकते हो सीधी बढ़ती है इसके अलावा 12th class अगर आपने रिच्टेंट लिए पास किये तो आपके लिए बहुत ही अच्छा सुनहेरा मोका है यह आविदन कर लीजे नीचे link दे रखाया चेक कर सकते हो पहले उससे notification पूरा detail में देखे तब ही आपको समझ में आएगा कैसे आपको आविदन करना है दोस्तों बात करूंगा मैं income tax recruitment 2023 के 1766 पुदों की जो vacancy निकले हो इसके बारे में यहापे आप ध्यान रखना यह जो vacancy जूनियर income tax officer और अन्य यहापे यहाण रखना डी ग्रूप वाले vacancy भी इसमें एड की गई है और साथ ही साथ यहाँ पे अपर और जो जूनियर और सीनियर पोस्ट है वो भी इसमें शामिल है टोटल मिलाके यहाँ पे 1766 vacancies होती है साथ ही साथ ही हाँ 1000 vacancies other vacancies जो भी मैं आपको बता दूँगा इसके अलावा ध्यान रखना कुछ एक vacancies में experience भी मांगा गया है इसके साथ ही साथ यहाँ पे सामान्य का 4500 रुपे OBC का DAISOR SCST का 120 रुपे यहाँ पे यह फीस लगेगी आपकी और साथ ही साथ यहाँ पे इसमें जो dates रहेगी वो मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि अधिसूचना यहाँ पे 12-5 से रिलेज हुई है इसके अलवा आविदन थी थी है 28-5-2023 और जो last थी थी है वो 36-2023 है तो 30 तारीक तक आप आप आविदन कर सकते हो अगर आपने आविदन करा नहीं है देखा नहीं है नोटिफिकेशन तो नीचे लिंक दे रखा है वाँ पे जाके आप चेक कर सकते हो इसकी पूरी डीटेल्स आपको मिल जाएगी और यहाँ पे मैं आपको बता दू यह वेकेंसी ओल और इंडिया है महिला और फिमेल जो भी मतलब मेल और फिमेल दोनों के लिए अवेलेबल है किसी भी स्टेट से आप बिलों करते हो आप आप आपिदन कर सकते हो उफिशिल वेबसाइट इंकम टेक्स वाली उस पे जाके 1766 पदोवे दन्यवाद